जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए Nehemiah का किताब अध्याय दो आयत आठ, Nehemiah chapter two verse eight आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। और सरकारी जंगल के रखवाले आसाप के लिए भी इस आशय की चिट्ठी मुझे दी जाए ताकि वो मुझे भवन से लगे हुए राजगढ़ की कड़ियों के लिए और शहरपनाह के और उस घर के लिए जिसमें मैं जाकर रहूँगा लकड़ी दे। मेरे परमेश्वर की कृपा दृष्टि मुझ पर थी, इसलिए राजा ने यह विनती स्वीकार कर ली। इस आयत का अंतिम लाइन पर हम लोग ध्यान देंगे, जहाँ पर लिखा है, मेरे परमेश्वर की कृपा दृष्टि मुझ पर थी, इसलिए राजा ने यह विनती स्वीकार कर ली। Nehemiah को पता चला कि यरूशलेम की शहरपनाह टूटी हुई है और उसके फाटक जले हुए हैं। जैसे ही Nehemiah को यह खबर मिलता है, पहली अध्याय का चौथी आयत में हम देख सकते हैं, Nehemiah ये बातें सुनकर बैठकर रोने लगा और कितने दिन तक विलाप करता और स्वर्ग के परमेश्वर के सम्मुख उपवास करता और प्रार्थना करता रहा। हमने देखा कि Nehemiah ने ये बात सुनते ही उपवास करने लगा, प्रार्थना करने लगा। दूसरी अध्याय को जब हम पढ़ते हैं, उसकी शुरुआत से हम देख सकते हैं कि कुछ दिन या कुछ महीने बाद Nehemiah राजा के सामने पहुँचता है। उस समय पर राजा Nehemiah का चेहरा देखकर पूछता है, हे Nehemiah, तू इतना उदास क्यों है? उस समय पर जो भी राजा के सामने सेवा करता था या जितने भी लोग थे, उन लोग जब राजा के सेवा करते समय कोई भी उदास चेहरे के साथ वहाँ पर रुककर काम नहीं कर सकता। राजा के सामने हमेशा एक अच्छा चेहरा या हंसमुख चेहरा के साथ उनको अपना कार्य पूरा करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर Nehemiah के मन में इतना दुख कि वो दुख Nehemiah के चेहरे पर दिखा और राजा ने Nehemiah से पूछा, तुम्हारा चेहरा इतना उदास क्यों है? उस समय पर Nehemiah एक क्षण प्रार्थना करता है और राजा से जवाब देता है कि राजा, मेरा शहर यरूशलेम का परिस्थिति या उसका कंडीशन बहुत बेकार है। शहरपनाह टूटी हुई है, फाटक जले हुए हैं और वो पूरा जगह एक खंडर जगह जैसा पड़ा हुआ है।
तब राजा Nehemiah से पूछता है, मैं तेरे लिए क्या करूँ? तब Nehemiah कहता है कि मैं चाहता हूँ कि मैं वहाँ पर जाऊँ और वहाँ के इलाकों को देखूँ और मैं कुछ वहाँ पर करूँ। और जैसे ही राजा Nehemiah के मन की बातों को सुनता है, राजा के मन में परमेश्वर कार्य करता है। और उसी बात को आज हम लोगों ने आयत में पढ़ा, जहाँ पर Nehemiah कहता है, मेरे परमेश्वर की कृपा दृष्टि मुझ पर थी, इसलिए राजा ने यह विनती स्वीकार कर ली। देखिए, Nehemiah को यरूशलेम भेजना राजा के लिए कोई फायदा नहीं है। राजा को कुछ भी नहीं पड़ी है कि यरूशलेम कैसा पड़ा हुआ है, लेकिन परमेश्वर का हाथ, परमेश्वर का कृपा दृष्टि Nehemiah पर था, इसलिए राजा के मन को परमेश्वर ने बदल दिया। जो शब्द यहाँ पर लिखा है, मेरे परमेश्वर की कृपा दृष्टि, वहाँ पर एक छोटा सा स्टार है, एस्ट्रिक्स है, नीचे उसका दूसरा एक शब्द दिया गया है, भला हाथ। इंग्लिश में भी लिखा है, परमेश्वर का हाथ मुझ पर था, इसलिए राजा ने ये बात स्वीकार कर ली। Nehemiah के जीवन में परमेश्वर ने एक अद्भुत कार्य किया। क्यों किया? क्योंकि Nehemiah के जीवन पर परमेश्वर का हाथ था। मेरे प्रियो, हमारे जीवन में भी जब हमारे जीवन को, हमारे परिवार को हम देखते हैं, बहुत से वक्त हमको ऐसा लगता है कि हमारे लिए सारे दरवाजे बंद हैं, हम कहीं से भी आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, इतनी सारी संघर्ष, इतना सारा समस्या। लेकिन मेरे प्रियो, इस वचन के मुताबिक अगर प्रभु का हाथ हम पर है, परमेश्वर की कृपा दृष्टि हम पर है, तो हमारे लिए नए-नए रास्ते खुलेगा। इसी के साथ-साथ मैं एक आयत आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ, और वो है पहला पतरस अध्याय पांच आयत छः, First Peter chapter five verse six. यहाँ पर लिखा है, इसलिए परमेश्वर के बलवंत हाथ के नीचे दीनता से रहो, जिसे वो तुम्हें उचित समय पर बढ़ाए। यहाँ पर पतरस कहता है, जब तुम प्रभु के बलवंत हाथ के नीचे दीनता के साथ रहोगे, तब परमेश्वर सही समय पर हमें बढ़ाएगा। मेरे प्रियो, काफी समय से हम लोग कुछ-कुछ विषयों के लिए प्रार्थना कर रहे होंगे और हम लोग को जवाब दिखाई नहीं दे रहा है। आपको लगता होगा मेरे जीवन में कब एक बदलाव होगा, कब एक उन्नति को मैं देखूँगा या देखूँगी। लेकिन वचन कहता है, जब प्रभु के हाथ के नीचे हम लोग दीनता के साथ रहेंगे, तब परमेश्वर सही समय पर, उचित समय पर हमें बढ़ाएगा।
दीनता के साथ रहने का क्या मतलब है? प्रभु के हाथ के नीचे रहने का मतलब है अधीनता के साथ, प्रभु के प्रति समर्पण के साथ, प्रभु के प्रति आज्ञाकारी होकर, परमेश्वर को वचन को मानकर, दीन होकर, नम्र होकर हम लोग जब आगे बढ़ेंगे, सही समय पर परमेश्वर हमारे लिए रास्ता खोलेगा और परमेश्वर हमको आदर देगा। तो मेरे प्रियो, आज ये वचन आपको हिम्मत देने पाए, बंद दरवाजों को खोलने वाला हमारा परमेश्वर सही समय पर हमारे लिए कार्य करेगा। Nehemiah के लिए कार्य किया हुआ परमेश्वर आज हमारे जीवन, हमारे परिवार के लिए भी कार्य करेगा। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए मैं धन्यवाद देती हूँ। वचन सुनने वाले हर एक भाई और बहन को आपके हाथ में मैं समर्पित करती हूँ प्रभु जी। प्रभु, हम सब आपके बच्चे हैं। ये वचन पर हम लोग पूरी रीति से विश्वास करते हैं प्रभु जी, और हम हमारे जीवन को आपके हाथ के नीचे दीनता के साथ हम लोग समर्पित करते हैं प्रभु जी। प्रभु, उचित समय पर आप हमें बढ़ाना परमेश्वर, आपकी सेवा के लिए इस्तेमाल करना प्रभु जी। अलग-अलग संघर्ष से होने वाले लोगों के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी, उनके लिए सही समय पर रास्ता खुलने पाए कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ। उदासी से होकर जाने वाले लोग, संघर्ष से होकर जाने वाले लोग, निराशा से होकर जाने वाले लोग, प्रभु जी मैं प्रार्थना करती हूँ उनके लिए और उनके परिवार के लिए आप यीशु के नाम से रास्ता खोलना पिता परमेश्वर। आपने हमारी प्रार्थना सुन ली इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। God bless you all. जय मसीह की।